पनीर की सब्जी अगर आपकी भी टेस्टी नहीं बनती है ना तो इन तरीक़ों से बनाइए, हमेशा टेस्टी बनेगी और बिना मिक्सर का इस्तेमाल किए, बिना काजू की मदद लिए आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी पनीर की रेसिपी, जिसे घर के ही मसालों से आप आराम से तैयार कर सकते हैं। इसमें ना कोई मिक्सर का झंझट है, ना काजू का पेस्ट चाहिए और ना कुछ इधर उधर की सामान चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
पनीर की बिल्कुल ही डिफरेंट वाली रेसिपी जिसे आप रोटी चावल के साथ बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने 200 ग्राम पनीर लिए हैं और अच्छी तरह से टुकड़े में कट कर लिए हैं और एक चम्मच भर के मैंने डाल दिया है दही, थोड़ा सा मैंने काली मिर्च का पाउडर डाला है, थोड़ा सा मैंने लाल मिर्च का पाउडर डाला है, थोड़ा सा ज़ीरा का पाउडर और थोड़ा सा धनिया का पाउडर। आप देख सकते हैं जो मसाले में छोटी वाली डिब्बी होती है ना, जो चम्मच होते हैं, बस उसी का इस्तेमाल किया है। आधा चम्मच के करीब मैंने लहसुन का पेस्ट डाला और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है फूड कलर। ऑरेंज वाले जो फूड कलर होते हैं आराम से पाँच से दस रुपये के डब्बे में आपको मिल जाएंगे। अगर आप डालना चाहते हैं, अच्छा सा कलर चाहते हैं तो ये आप आजमा सकते हैं। और ये देखिए सभी चीज़ों को सबसे पहले अच्छी तरह से आपको मैरिनेट करना पड़ेगा। कई बार आपने पनीर की रेसिपी बनाई होगी, अगर इस तरीके से नहीं बनाई है तो ज़रूर बनाइए। हल्का सा मैंने नमक डाला है, बिल्कुल ही हल्का सा। आपको क्या करना है, थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए आपको डाल देने इसमें हरी वाली मिर्च। पूरी रेसिपी का जो टेस्ट होगा ना, हरी मिर्च से ही आने वाला है। हरी मिर्च का पूरा इस्तेमाल हम इस रेसिपी में करने वाले हैं। तो ये देखिए हल्के से हरी मिर्च को डाला है। उसके बाद आपको लेना है एक पेन, बड़े वाले कढ़ाई आप ले सकते हैं या कुछ भी ले सकते हैं। और मैंने सरसों तेल का इस्तेमाल किया है और एक तेज़पत्ता को डाला है और थोड़े से खड़े वाले गरम मसाले, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है, आराम से घर में सभी के मिल ही जाते हैं। और एक चम्मच के करीब मैंने जीरा का यूज किया है। उसके बाद दो मीडियम साइज़ के मैंने छोटे-छोटे आकार में कट करके प्याज का इस्तेमाल किया है। बहुत ही पतला-पतला, जितना पतला काटेंगे ना उतनी ये रेसिपी आपकी जल्दी बनेगी और ये पकने में भी आसानी होगी। मिक्सर का इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं तो कोशिश करें जितना पतला आप काट सकते हैं उतना आप इसे काट लें। और ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से प्याज को भूनना है। प्याज जितना अच्छी तरह से भूनेंगे उतनी ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनती है। और ये देखिए अभी मैं बहुत सारी ऐसी जानकारी देने वाली हूँ जिससे इसका टेस्ट कई गुना बढ़ जाएगा। फिर आपको एक चम्मच डाल देना है लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच अदरक का पेस्ट मैंने डाला है और फिर साथ में इसे भी भून लेंगे ताकि इसका जितना भी कच्चापन फ्लेवर है सभी खत्म हो जाए। दो मीडियम साइज़ के मेरे पास टमाटर थे, इसे भी मैंने छोटे-छोटे कट कर लिया है और उसे भी डाल दिया है। ये देखिए सभी चीज़ों को आपको अच्छी तरह से भूनना है, जितना भी कच्चापन फ्लेवर है सभी को पूरे ख़त्म करना है। टेस्ट बढ़ाने के लिए आपको डाल देने हैं हरी मिर्च का पेस्ट। ये देखिए आप अपने तीखा के अनुसार डाल सकते हैं। मैंने चार से पाँच हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है और मैंने उसे भी डाल के अच्छी तरह से मैं भून रही हूँ। अब भूनने का काम आता है, अगर आप गैस की फ्लेम हाई करके भूनेंगे तो वो टेस्ट नहीं आएगा, इसलिए ये रेसिपी में थोड़ी सी मेहनत है। आपको क्या करना है, गैस की फ्लेम मीडियम रख देनी है, कभी-कभी एकदम लो रख देनी है और वही बीच आपको प्याज को अच्छी तरह से गला लेना है। बिल्कुल ही लाल होने चाहिए प्याज। रेसिपी है बहुत ही टेस्टी बने। थोड़ा सा मैंने पानी ऐड कर दिया ताकि ये जो प्याज खड़े खड़े हैं ना बिल्कुल अच्छी तरह से गल जाए। आप चाहे तो हल्का सा आप हल्दी का पाउडर डाल सकते हैं, ज़्यादा नहीं डालना है। एक चम्मच के करीब मैंने जीरा का पाउडर डाला है और एक चम्मच करीब मैंने धनिया का पाउडर डाला है। थोड़ा सा मैंने डाल दिया है काली मिर्च का पाउडर। ये देखिए सभी चीज़ों को डाल के आप अच्छा सा कलर उठाने के लिए मैंने डाल दिया है इसमें कश्मीरी लाल मिर्च। लगभग डेढ़ चम्मच के करीब मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो पैकेट वाले भी ले सकते हैं या फिर आप चम्मच से नाप के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लगभग डेढ़ चम्मच के करीब मैंने डाला है। और ये देखिए सभी चीज़ों को आपको अच्छी तरह से भूनना है। मसाले को भूनना बहुत ही ज़रूरी है, तभी इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही ज़्यादा आता है, क्योंकि और कुछ भी ऐड ऐसा नहीं करने वाले हैं मसाले में ख़ास जिससे इसका टेस्ट बढ़ जाए। उसके बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा घी ले लेना। अगर घी है तो घी ले सकते हैं, नहीं तो तेल से भी इसे बना सकते हैं। और उसके बाद क्या करना है, गैस की फ्लेम इसे कम करके मैंने छोड़ दिया है और इधर मैंने पनीर को अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है। ये देखिए पनीर डाल दिया है मैरिनेट किए हुए, कम से कम इसे पाँच मिनट तो छोड़ना ही है ताकि अच्छी तरह से ये कोटेड हो जाए। और ये देखिए बहुत ही अच्छा सा जो कलर डाला है ना, उससे बहुत ही अच्छा सा लुक आता है। ये देखिए कलर आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा सा डिफ़िकल्ट कलर आता है। उसके बाद क्या करना है, तीन से चार मिनट इसे अच्छी तरह से सेक लेने हैं और अच्छी तरह से सेकने के बाद बहुत ही कम तेल में ये रेसिपी बनके तैयार हो जाएगी। ये देखिए अच्छी तरह से सेक लिए हैं। अब चलिए देखते हैं मसाले का हाल। तो मसाले का क्या हो गया, ये देखिए कलर थोड़ा सा बिल्कुल ही चेंज हो चुका है। वही बीच मैंने जो मैरिनेट किए थे ना, उसी में मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और पानी का इस्तेमाल कर लिया है। उसके बाद फिर से वही काम करना है, अच्छी तरह से प्याज को भी गला लेना है, टमाटर को भी गला लेना है जितने।
अब आपको एक खास जानकारी मैं देने वाली हूँ जिससे इस रेसिपी का टेस्ट बढ़ जाएगा। तो सबसे पहले आपको गैस की फ्लेम बिल्कुल ही लो रख देनी है और तीन से चार चम्मच आपको दही का ऐड करना है। ये देखिए तीन से चार चम्मच मैंने पतली वाली दही का इस्तेमाल किया है। अगर खट्टे हैं तो तीन चम्मच आप ले सकते हैं और नॉर्मल वाले दही है तो आप चार चम्मच ले सकते हैं। और ये देखिए अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेना है। दही से बिल्कुल भी मसाले नहीं फटेंगे क्योंकि नमक मैंने ऐड नहीं किया था और नमक अब आपको डाल देना है स्वाद अनुसार। ये देखिए स्वाद अनुसार नमक डाला है बाद में। उसके बाद गैस की फ्लेम थोड़ी सी हाई कर देनी है और अच्छी तरह से मसाले को पका लेना है। बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। अगर कम गैस की फ्लेम करके आप मसाले को कभी नहीं पकाते हैं ना तो एक बार ज़रूर पकाइएगा, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। उसके बाद आपको डाल देने हैं पनीर को और पनीर को डाल के इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। दो से तीन मिनट अच्छी तरह से गैस की फ्लेम हाई रहेगी और अच्छी तरह से पका लेना है। मेरे जैसे मैंने बताया है ना उसी तरह आप बना के देखिएगा, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा। और ये देखिए अच्छी तरह से मैंने पनीर को भून लिया, उसके बाद गैस की फ्लेम लो कर देनी है। अब क्या करना है, चलिए मैं इसमें पूरी जानकारी देने वाली हूँ जिससे इसका टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। और अभी से ही इसका लुक देख सकते हैं कितना अच्छा सा आ गया है। अब क्या करने वाली हूँ, अब चलिए मैं वो तरीका बताने वाली हूँ। और हाँ, अगर अभी तक आप मेरी रेसिपी देख रहे हैं और ये रेसिपी पसंद आती है तो एक लाइक अभी कर सकते हैं और मेरे चैनल में बने रहने के लिए आप सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और ये देखिए मैंने हल्का सा पानी डाल दिया जिसमें पनीर मैंने अच्छी तरह से कोटेड किए थे ना, बस उसी में थोड़ा सा मैंने पानी ऐड किया है और अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया है। आपको जितनी ग्रेवी रखनी है अपने हिसाब से ले सकते हैं। और ये देखिए दो चम्मच के क-, मेरे करीब मेरे पास मलाई थी घर की रखी, उसमें मैंने थोड़ा सा दूध ऐड कर दिया है और उसे भी मैंने डाल लिया। बहुत ही अच्छा सा कलर आता है और बहुत ही अच्छा सा टेस्ट भी आता है। काजू की जो कमी होती है ना बिल्कुल भी पूरी हो जाएगी। अगर कभी भी आप इस तरह की रेसिपी नहीं बनाए हैं तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। ये देखिए उसके बाद मैंने कसूरी मेथी का इस्तेमाल किया है बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर लाने के लिए और आधा चम्मच के करीब मैंने डाल दिया इसमें गरम मसाला। उसके बाद क्या करना है, गैस की फ्लेम फिर से आपको कम कर देनी है और चाट के मसाले डालना है। ये देखिए चाट मसाला होता है, अगर आपको थोड़ा सा मिल जाए तो आधा चम्मच जरूर डालिएगा, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। और ये देखिए गैस की फ्लेम बिल्कुल ही यही बीच लो है और अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेने पड़ेंगे। अगर धनिया पत्ती है तो धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं। और ये देखिए अभी अच्छा सा लुक नहीं आया है, अभी अच्छा सा उभार नहीं आया है, तो आपको क्या करना है, फिर से आपको इसे कवर करके पका देना है। थोड़ी देर कवर करके एक से दो मिनट आपको इसी तरह छोड़ देने हैं ताकि जो पनीर है अच्छी तरह से मसाले में रच बस जाए। और ये देखिए उसके बाद का लुक देखिए कितना ज़बरदस्त आया है
और ये देखिए रोटी के साथ ये बिल्कुल ही परफेक्ट रहेगी। रोटी के साथ, पराठे के साथ, चावल के साथ आप जैसे खाना चाहते हैं इस रेसिपी को खा सकते हैं। और महंगे महंगे जो होटल रेस्टोरेंट में मिलती है ना, वही रेसिपी है पनीर चंगेजी की। अगर नहीं खाई है चंगेजी की वाली रेसिपी तो ज़रूर ट्राई। अक्सर सभी के घरों में एक दिक्कत हमेशा आती है कि दूध फट ही जाते हैं और अगर fate Hue dudh की आप मीठी वाली रेसिपी हमेशा बना बना के खा चुके हैं और कुछ अलग सा खाने का मन हो रहा है ना, तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिए। fate Hue dudh se बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनती है और ये रेसिपी आप आराम से बना सकते हैं और हमेशा आप दूध फटने का इंतज़ार करेंगे इस रेसिपी को बनाने के लिए या फिर दूध फाड़ के इस रेसिपी को बना के तैयार करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही टेस्टी फटे दूध से ये टेस्टी वाली रेसिपी। तो सबसे पहले आपको फटे दूध लेना है। ये देखिए फटे वाले दूध है और पानी अलग है और दूध अलग है। अगर आपका दूध इस तरह से फटा है, उबालते हुए फटा है और अलग-अलग है तो आपको मेहनत बहुत ही कम करनी पड़ेगी। और अगर इस तरह नहीं फटा है तो आपको विनीगर हल्का सा डाल के इसे अच्छी तरह से फाड़ लेना पड़ेगा। और विनीगर नहीं है तो नींबू के आप अच्छी तरह से रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद पानी को अलग कर लेना है। उसमें मैंने डाल दिया हल्का सा नमक और चिली फ्लेक्स। ये देखिए मिर्ची के छोटे-छोटे टुकड़े आप अगर आप चाहें तो लाल लाल काट के डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने टेस्ट बढ़ाने के लिए डाल दिया हरी वाली मेथी को, थोड़ा सा मैंने डाला है जीरा पाउडर और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है काली मिर्च का पाउडर। ये देखिए सब चीज़ आपको घर में ही मिल जाएंगे। और थोड़ा सा मैंने लाल मिर्च का भी पाउडर डाल दिया है। सभी चीज़ को डाल दिया है, सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। सबसे पहले दूध को अच्छी तरह से फाड़ लेना है जैसे मैंने फाड़ा, और पानी को अलग कर देना है। पानी का भी इस्तेमाल करने वाले हैं तो सबसे पहले इसे मिक्स कर देना है। ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। उसके बाद एक बड़े साइज की एक बर्तन लेनी पड़ेगी और एक जालीदार भी बर्तन लेनी पड़ेगी। और ये देखिए जाली वाले मैंने ले लिए हैं। उसके ऊपर आप कुछ भी पतला सा कपड़ा बिछा सकते हैं। मैंने रुमाल को बिछाया है, बिल्कुल ही साफ और फ्रेश थे मेरे रुमाल, मैंने उसे बिछा दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, अच्छी तरह से इसमें डाल देना है और जितने भी एक्स्ट्रा पानी है ना सबसे पहले आपको निकालने पड़ेंगे। तो ये काम आपको पहले ही कर लेना है। आप चाहे तो इसके ऊपर सिलवट्टे भी रख सकते हैं या फिर कुछ भारी वाले वजन के सामान होते हैं ना उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं और अच्छी तरह से रख सकते हैं। वैसे मैंने फटे दूध की पनीर कैसे बनती है वो भी रेसिपी डाल रखी है, नहीं देखी है तो जाके मेरे चैनल में देख सकते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने निकाल दिया है, पनीर निकलने के लिए रख दिया है। और ये रेसिपी को बनाने के लिए सबसे खास है प्याज और टमाटर। प्याज और टमाटर बहुत ही ज़रूरी है इस रेसिपी के लिए। तो सबसे पहले कढ़ाई को गर्म होने देना है। उसके बाद मैंने डाल दिया है सरसों का तेल और सरसों का तेल बहुत ही अच्छी तरह से गर्म होने देना है। और ये देखिए एक बड़े साइज के मैंने प्याज कट कर ली थी और मैंने उसी का इस्तेमाल किया है। और लगभग मेरे पास डेढ़ किलो दूध थे, सभी फट गए थे तो मैंने उसका ही इस्तेमाल किया है। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा प्याज की मात्रा कर सकते हैं। तो ये देखिए एक प्याज को अच्छी तरह से भून लेना, हल्का सा जैसे भी थोड़ा सा कलर चेंज होगा ना उसके बाद आपको तेज़पत्ते को डालना है। और तेज़पत्ते डाल के बाद उसके बाद एक चम्मच आपको डाल देने हैं लहसुन का पेस्ट। अगर अदरक है तो अदरक भी डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं थे तो मैंने नहीं डाला है। और मैंने बहुत सारी सब्जी की रेसिपी डाली है। अगर आपकी भी सब्जी टेस्टी नहीं बनती है तो एक बार मेरे चैनल में जाके सारे वीडियो आप देख सकते हैं, कोई भी पैसा वगैरह नहीं लगता है। और हाँ, इस रेसिपी को मैं शॉर्ट रेसिपी भी बना के डाल दूंगी, मैंने सभी को शॉर्ट रेसिपी भी डाला है। अगर जल्दी जल्दी में देखना चाहते हैं तो तो उसे भी जाके देख सकते हैं। उसके बाद ये देखिए दो छोटे साइज के मेरे पास टमाटर थे, मैंने उसको भी डाल दिया और एक साथ में हरी मिर्च को भी डाल दिया है। सभी चीज़ों को साथ में आपको भून लेना है और अच्छी तरह से टमाटर और प्याज गल जाने चाहिए, इतना आपको भूनना है। और ये देखिए उसके बाद मैंने एक सिंपल वाली चम्मच है उसमें मैंने एक चम्मच भर के डाल दिया जीरा पाउडर और एक चम्मच डाल दिया है धनिया पाउडर। ये देखिए आपको मसाले आप देख सकते हैं। और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है हल्दी का पाउडर आधा चम्मच के करीब। और आप स्वाद अनुसार, तीखा के अनुसार आप मिर्ची का पाउडर भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैंने काली मिर्च का पाउडर डाला, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम था। और अच्छी तरह से सभी चीज़ों को मिला लेना। घर के ही सामानों से ये बहुत टेस्टी वाली रेसिपी बनती है, जिसे आपने कभी नहीं खाए ना तो एक बार ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। और ये देखिए सभी चीज़ों को मैंने भून रही हूँ, अच्छी तरह से भून लेना, प्याज वगैरह बिल्कुल ही अच्छी तरह से गल जाना है। और अगर नहीं गल रहे हैं तो आपको क्या करना है वो भी तरीका मैं बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले स्वाद अनुसार नमक डालना है। ऐसे दूध में भी मैंने नमक डाले थे तो आपको ग्रेवी के हिसाब से नमक पहले डाल लेना है। और ये देखिए अच्छी तरह से आपको भून लेना है। बहुत ही अच्छी तरह से भूनने के बाद कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। ये देखिए कलर भी चेंज हो चुका है। उसके बाद क्या करना है, कवर करना है और गैस की फ्लेम बंद कर देनी है। अच्छी तरह से प्याज हमारे पक रहे हैं, तब तक चलिए दूध का हाल देख लेते हैं। तो दूध को क्या करना है, फिर से निकालना है। और ये देखिए जितने भी एक्स्ट्रा पानी थे ना सभी निकल गए हैं। और ये देखिए बिल्कुल ही टाइट वाली आपकी ये थिकनेस वाली दूध तैयार हो चुकी है। आप चाहे तो इसको पनीर के जैसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मसालेदार पनीर इसी तरह बनते हैं, लेकिन मैं कुछ बनाने वाली हूँ बिल्कुल ही अलग सी स्पेशल रेसिपी। तो आपको क्या करना है, ये देखिए पनीर देखिए आराम से कट जाएंगे, बहुत ही सॉफ्ट रेडीमेड पनीर अगर आप लाते हैं और वो टेस्ट नहीं आ पाता है ना तो इस तरीके से एक बार पनीर ज़रूर बनाएं। उसके बाद मैंने डाल दिया थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर। ये देखिए हल्का सा आपको कॉर्नफ्लावर डालना है, नहीं है तो आपको क्या करना है, मैदा भी इसके जगह डाल सकते हैं या फिर हल्का सा चावल के आटा भी डाल सकते हैं, ताकि बिल्कुल ही बाइंडिंग हो। जब इसको अच्छी तरह से ग्रेवी में पकाए ना तो बिल्कुल भी खुले ना और अच्छी तरह से ये सेट होकर तैयार हो जाए। तो बहुत ही हल्का सा डालना है, एक चम्मच के करीब मैंने डाला है, बिल्कुल बाइंडिंग के लिए, बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स हो जाते हैं और बिल्कुल भी नहीं टूटते हैं ना बिखरते हैं। और ये देखिए अच्छी तरह से मैंने सेट कर लिया है। और ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेना, दो से तीन मिनट में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगे। उसके बाद फिर गोले से आपको हाथों को अच्छी तरह से गोल गोल बना लेना है। गोले को ज़्यादा नहीं आपको छोटा बनाना है, ना ही ज़्यादा बड़ा बना सकते हैं, तो आपको हिसाब से बनाना है जैसे मैंने बनाया है। देख लीजिए डेढ़ किलो दूध थे मेरे पास, तो नौ से दस बॉल मेरे तैयार हो चुके थे। बस इसी तरह आपको भी सभी को बॉल तैयार कर लेना है। बहुत ही टेस्टी वाली रेसिपी बनती है, जैसे खाएंगे ना मक्खन के जैसे मुंह में घुल भी जाती है। तो ये देखिए नौ से दस बॉल मेरे तैयार हो चुके हैं। और ये देखिए अच्छी तरह से मेरी ग्रेवी भी पक चुकी है। तो ग्रेवी हमारे पक चुकी है, गैस की फ्लेम फिर से मैंने चालू कर दी है और अच्छी तरह से पक चुकी है। उसके बाद ये देखिए प्याज भी गल चुके हैं, टमाटर भी अच्छी तरह से गल चुके हैं। थोड़ा सा टेस्ट को बेहतर बनाने के लिए मैं कुछ चीज़ें और भी ऐड करने वाली हूँ, तो आपको घर में ही मिल जाएंगे। तो सबसे पहले इसके कलर को अच्छा बनाने वाले हैं, तो थोड़ा सा मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाला है, लगभग आधा से एक चम्मच आप डाल सकते हैं। थोड़ा सा कलर बेटर होता है, नहीं डालना चाहते तो उसके बिना भी बना सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा मैंने गरम मसाले का टेस्ट डाला है। गरम मसाले से इसका जो फ्लेवर है ना बहुत ही अच्छा आता है। तो हल्का सा आपको गरम मसाला डालना है और थोड़ा सा होटल जैसे, और इसका जो ग्रेवी है अच्छी बने उसके लिए मैंने टोमेटो केचप का इस्तेमाल किया है। खट्टी मीठी बहुत ही टेस्टी वाली ग्रेवी बनती है, तो हल्का सा आपको टोमेटो केचप डालना है और अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अगर आपको खट्टी मीठे वाला फ्लेवर नहीं पसंद है तो आप इसके बिना भी बना सकते हैं, कलर थोड़ा सा डिफरेंट आएगा।
और अगर इस तरह से बनाएंगे ना तो कलर बहुत ही ज़बरदस्त आता है और बच्चे और बड़े सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद होती है। डेली की सब्जी तो हमेशा एक ही फ्लेवर के खाते हैं, लेकिन थोड़ा सा आपको अलग खाना है तो ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद ये देखिए फटे वाले दूध थे, मैंने उसका इस्तेमाल किया है और बचे वाले जो फटे दूध के जो पानी है ना उससे आप उसे आप कोई भी सब्जी में एक दिन के लिए डाल सकते हैं या फिर आटा भी लगा सकते हैं। और ये देखिए ग्रेवी हमारी बहुत ही परफेक्टली तैयार हो चुकी है, आप हिसाब से आप डाल सकते हैं। देखिए दूध का मैंने ज़्यादा इस्तेमाल किया, जो दूध के पानी थे मैंने ज़्यादा एक्स्ट्रा ही लिया है। उसके बाद आपको हल्का सा नॉर्मल पानी भी डालना है। और ये देखिए दोनों चीज़ों को डालने के बाद आपको गैस की फ्लेम बिल्कुल ही कम कर देनी है और कम ही में ये देखिए अच्छी तरह से बन चुके हैं। अब आपको क्या करना है, आप चलिए मैं वो जानकारी देने वाली हूँ। तो देखिए ग्रेवी आपको जितना गाढ़ा रखना है, जितना पतला रखना है आप रख सकते हैं। उसके बाद अच्छी तरह से उबलने के लिए छोड़ना है और उबलते हुए ही ग्रेवी में आपको डाल देने हैं। ये देखिए जो मिल्क के फटे वाले थे ना, बस उसी को डाल देना है। आप इसे पनीर भी कह सकते हैं या फिर आप जो भी नाम देना चाहते हैं दे सकते हैं। उसके बाद मैंने डाल दिया थोड़ा सा धनिया पत्ते और मेरे पास ये देखिए थोड़े से पनीर बचे थे, तो पनीर को क्या किया है मैंने अच्छी तरह से कद्दूकस करके ऊपर से डाल दिया। बहुत ही टेस्टी लगते हैं, अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिए और नहीं है तो चीज़ है ना तो चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद फिर से मैंने थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल दिया है, बहुत ही अच्छा सा लुक आता है। और ये देखिए बहुत ही टेस्टी वाली सब्जी आपकी तैयार हो चुकी है फटे वाले दूध से। अगर कभी नहीं बनाई है इस तरह की सब्जी तो एक बार ज़रूर बनाइए और ये रेसिपी पसंद आती है तो एक लाइक ज़रूर कीजिए। खीरे से आपने रायता और नाश्ता तो कई बार बनाया होगा, लेकिन अगर ये रेसिपी आपने नहीं बनाई है ना तो बिल्कुल भी कुछ भी नहीं बनाया है। बहुत ही टेस्टी वाली और विदेश की ये फेमस रेसिपी है। तो सबसे पहले आपको छोटे-छोटे खीरे ले लेने हैं, अगर ताज़े वाले हैं मिल जाएँ तो बहुत ही अच्छी बात है। और ऊपर के पोर्शन थोड़े से कट करके अच्छी तरह से स्क्रैच करके इसे आपको फेंक देना है, जितना भी तीखापन है सारा खत्म हो जाता है। उसके बाद लेने हैं सरसों का तेल, अगर आपके पास तिल का तेल है तो ज़रूर लीजिए। उसके बाद मैंने सफ़ेद तिल को डाल दिया है एक चम्मच के करीब और आधा चम्मच के करीब मैंने सरसों के दाने डाल दिए हैं और एक लहसुन को मैंने अच्छी तरह से कद्दूकस करके डाला है। बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है, कभी भी नहीं खाए ना तो लहसुन को अच्छी तरह से ये देखिए छोटे-छोटे टुकड़े में क्रश करके डाल देना है। तीनों चीज़ें अच्छी तरह से पक चुकी है, गैस के स्टोव बंद कर देना है। उसके बाद लेने एक साफ सुथरा सा बर्तन। उसके बाद क्या करना है, आधा चम्मच के करीब मैंने डाल दिए है चीनी। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ही डिफरेंट वाली रेसिपी बनती है। और ये देखिए एक मैंने ले ली है लहसुन को अच्छी तरह से कद्दूकस करके। उसके बाद लेना है आपको सोया वाले सॉस, ये देखिए हल्का सा लेना है, आधा चम्मच के करीब आपको सोया सॉस का इस्तेमाल करना है। और उसके बाद मैंने ले लिए हैं कटे वाले खीरे। ये देखिए कटे वाले खीरे आपको सभी को डाल देना है। अगर आपने ऊपर के छिलके नहीं हटाए तो भी ले सकते हैं। फिर मैंने डाल दिया टेस्ट बढ़ाने के लिए प्याज, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। फिर आधा नींबू का रस मैंने अच्छी तरह से निचोड़ के डाल दिया है। ये देखिए अच्छी तरह से नींबू का रस निचोड़ के डाल देना है। अगर आपके पास आमचूर का पाउडर है तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर मैंने सिंपल वाले साधारण से नमक लेना है और हाँ, नमक जब खाना इसे बनाए ना तभी आपको इस्तेमाल करना है। उसके बाद मैंने डाल दिया है इसमें जो छोका लगाए थे ना उसको डाल दिया है। उसके बाद मैंने डाल दिए है चिली फ्लेक्स को। ये देखिए मिर्ची के जो छोटे छोटे टुकड़े हैं मैंने उसको डाल दिया है और सभी चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है।
बहुत ही टेस्टी वाली ये कोरिया की बहुत ही टेस्टी सलाद की रेसिपी बनती है। कई बार आपने सलाद की रेसिपी खीरे की खाई होगी, लेकिन अगर इस तरीके से नहीं बनाते हैं तो बिल्कुल ही बेहतर अंदाज में आप बिल्कुल ही अलग सा टेस्ट लाने के लिए ये रेसिपी आप बना सकते हैं। आप चाहे तो इसमें हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी और झटपट बनने वाली खीरे की बहुत ही टेस्टी वाली रेसिपी तैयार हो चुकी है। वैसे मैंने खीरे के नाश्ते की रेसिपी भी डाल रखी है, नहीं देखी है तो जाके एक बार ज़रूर देखिएगा।